Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में दिया गया है कि pressure of air in bulb of a constant volume gas thermometer at zero degree Celsius hundred degree Celsius are. Pressure of air किसी किसमें कांस्टेंट वॉल्यूम गैस thermometer में, ओके। तो कह रहा है कि जीरो डिग्री सेल्सियस और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे वैल्यू कितना है 73 centimetre and 100 centimetre, okay. तो mercury respectively, okay. Calculate the pressure at room temperature. Pressure room temperature पे क्या होगा ये हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है, ओके। तो इस thermometer के लिए हमारा फॉर्मूला क्या होता है, T is equals to P T minus P zero upon P hundred minus P naught into ये क्या होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ओके। ये हमारी वैल्यू होती है इस thermometer के लिए, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास मतलब पी टी कैलकुलेट करना है और टी की, टी की वैल्यू कितना दिया है टू ट्वेंटी दिया हुआ है, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। पी नॉट की वैल्यू कितना दिया है जीरो डिग्री सेल्सियस पे कितना प्रेशर है seventy three, okay centimetre. P hundred की वैल्यू कितना दिया है, ये वैल्यू दिया है हमारे पास हंड्रेड सेंटीमीटर। इसको क्या करते हैं फॉर्मूले में पुट करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा twenty is equals to P T minus P naught क्या है सेवेंटी थ्री अपॉन पी हंड्रेड की वैल्यू कितना दिया है hundred minus seventy three into hundred. तो इसको क्या करते हैं सॉल्व करते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, ये, ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ से कितने टाइम्स में, फाइव टाइम्स में, ओके। तो यहाँ क्या आ जाएगा one equals to P T minus seventy three और यहाँ पे ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी सेवन इंटू फाइव, ओके। तो अब क्या करते हैं इसको सॉल्व करते हैं, तो ट्वेंटी सेवन इधर चला जाएगा equals to five P T minus seventy three में क्या करते हैं फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो फाइव में मैंने दोनों से मल्टीप्लाई किया है, तो सेवेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा थ्री सिक्सटी फाइव, ओके। अब इस वैल्यू को उधर भेज देते हैं तो उसमें ट्वेंटी सेवन क्या हो जाएगा ऐड हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा three ninety two equals to five P T. तो पी टी की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से three ninety two upon five, okay. तो यहाँ से क्या करेंगे इसको डिवाइड कर देंगे फाइव से, तो ये कितना आ जाएगा पी टी की जो वैल्यू आ जाएगी seventy eight point four centimetre of H G, okay. तो यहाँ पे मतलब room temperature पे हमारा जो प्रेशर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा seventy four point, seventy eight point four centimetre of H G आ जाएगा, ओके। तो ये हमारा क्या है रिक्वायर्ड आंसर है।